फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट जो वीडियो होने वाला है वो ये होने वाला है, क्योंकि इसमें मैं उन कॉलेजेस की बात करूंगा जिनकी डिमांड ऑल इंडिया कोटा में एम्स न्यू दिल्ली के बाद सबसे ज़्यादा है। और इसके अलावा मैं ये भी बात करूंगा कि जो कैंडिडेट्स दिल्ली से बिलोंग करते हैं, जिनके पास DU कोटा है, या जो कैंडिडेट्स IP quota belong से बिलोंग करते हैं, उनके लिए दिल्ली के कॉलेजेस का इस बार कितना कट ऑफ रेंज हो सकता है। क्योंकि लास्ट टाइम में 635, 640 के करीब DU कोटा का चला गया था, काफ़ी चला गया था। इसी तरह से IP कोटा का भी गया था। लेकिन इस बार क्या हो सकता है मैं पूरा इन डिटेल बताऊंगा, क्योंकि वीडियो थोड़ा लेंदी होगा, मैं पहले बता दे रहा हूँ। लेंदी है, काफ़ी लेंदी है, लेकिन इन डिटेल्स मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है कि ऑल इंडिया कोटा में जो कैंडिडेट्स हैं वो कितने स्कोर पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, स्टेट कोटा में मीन्स DU कोटा और IP कोटा के कैंडिडेट्स कितने स्कोर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप neet 2020 जैसा स्कोर लेके आ रहे हैं तब तो आपकी चांदी है, तब तो आपको बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट मिल सकते हैं। लेकिन अगर इस स्कोर रेंज में भी आप आते हैं तो आपको सीटें अच्छी मिलेंगी, मीन्स उम्मीद जगी है आपकी कि हाँ आपका सिलेक्शन हो सकता है, आप वेट कर सकते हैं Counseling तक। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वीडियो को शेयर कीजिए आप लोग, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट्स को जेन्युइन इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेट की, दिल्ली की। तो दिल्ली हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेट है। यहाँ पे जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, mbbs colleges, उनकी डिमांड ऑल ओवर इंडिया में सबसे ज़्यादा है। मीन्स पूरे AIQ में सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ जाता है वो दिल्ली के कॉलेजेस DU कोटा का जाता है। इस वीडियो में मैं आपको DU कोटा और IP कोटा, ठीक, DU कोटा और IP कोटा, इन दोनों का कट ऑफ बताऊंगा। इसमें मैं वो कैंडिडेट्स जो अदर स्टेट से भी बिलोंग करते हैं, AIQ से बिलोंग करते हैं, ऑल इंडिया कोटा से, वो चाहते हैं कि यहाँ के कॉलेजेस लें, तो उनके लिए कितना सेफ स्कोर हो सकता है ये भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि दिल्ली के हमारे टॉप कॉलेजेस कौन-कौन से हैं। DU कोटा की बात करें, DU कोटा और IP कोटा। ध्यान से देखिएगा, वीडियो लेंदी होने वाला मैं पहले बता रहा हूँ, लेकिन ये है कि अगर ध्यान से समझना है तो फिर पूरा देखो, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। DU कोटा में हमारा सबसे टॉप कॉलेज कौन सा है? Maulana Azad medical college, MAMC Delhi, ठीक। सेकंड नंबर पे आता है हमारा वो VMMC आता है, वो है आपका IP कोटा का कॉलेज, ठीक। थर्ड नंबर पे हमारा आता है U C M S, U C M S जो कि डी यू कोटा का कॉलेज है। फोर्थ नंबर पे आता है आपका Ram Manohar Lohia medical college P G, P G I M R. बहुत ही प्यारा कॉलेज है, यहाँ पे पीजी सीटें होती हैं और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग कॉलेज है ये, ठीक है। इसके बाद हमारा यहाँ पे डी यू कोटा में एल एच एम सी आता है। L H M C is only for girls, ठीक, L H M C is only for girls, पहले बता दे रहा हूँ, नहीं बाद में कहेंगे कि इसका कट ऑफ अचानक में ड्रॉप कैसे हो गया इतना, क्योंकि यहाँ पे केवल और केवल गर्ल्स के लिए होता है सीटें, ठीक है। IP Quota में और कॉलेजेस कौन कौन से हैं, एन डी एम सी, ठीक, B S A, doctor B S A, A C M S, ये सारे कॉलेजेस, ठीक है, ये सारे कॉलेजेस। ये तो कॉलेज लिस्ट हो गई। इसमें डी यू कोटा के जो कॉलेजेस हैं ये सब और IP Quota के बी एम सी, इन सब की डिमांड इतनी ज़्यादा होती है ऑल इंडिया कोटा में कि इनका कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है। ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, मैं डिटेल डिटेल आपको बताऊंगा। और जल्दी करेंगे तो फिर जल्दी का काम शैतान का होता है, और जल्दी करेंगे तो समझ में भी नहीं आएगा, पहली बात। अब आगे हम बात कर लेते हैं कि एक्चुअल में ये डी यू कोटा के colleges का जो ऑल इंडिया कोटा में है ये क्या हो सकता है, ई आई क्यू में कट ऑफ क्या हो सकता है। देखिए, general, E W S, O B C, S C, S T, ठीक। डी यू कोटा के जो टॉप कॉलेजेस हैं उनका कट ऑफ अगर मैं यहाँ पे एल एच एम सी को भी इंक्लूड करूँ तो ये मान के चलिए कि इस बार सिक्स फिफ्टी प्लस के करीब हो सकता है। एल एच एम सी तक का मैं बात कर रहा हूँ, six forty five plus, O B C का भी लगभग six forty five plus, S C का भी अगर मैं बात करूँ तो एस सी का भी लगभग फाइव सिक्सटी फाइव या फाइव सेवेंटी प्लस के करीब हो सकता है, और एस टी कैंडिडेट्स का भी फाइव फिफ्टी प्लस के करीब हो सकता है। मीन्स इतना अंदाज़ा लगा सकते हैं आप। बाकी क्या कहते हैं कि neet 2020 का जो डेटा है उसके हिसाब से भी आप रखेंगे। वैसे इतना ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाला है, लेकिन ये है कि मोटा मोटा आइडिया मैंने आपको दे दिया दिया, ये ए आई क्यू का है, ठीक है। ए आई क्यू का इतना हो सकता है, लास्ट टाइम इससे काफ़ी ज़्यादा गया था, लेकिन ये मोटा मोटा अंदाज़ा है। अगर लास्ट टाइम के कट ऑफ में आप आ रहे हैं तब तो आपकी चांदी है, तब तो आपको मेरे ख्याल से सारे इंस्टीट्यूट मिल ही जाएंगे, और वो इंस्टीट्यूट जो आपके पिछली बार के कट ऑफ में तो उससे अच्छे इंस्टीट्यूट आपको मिल जाएंगे। तो लास्ट ईयर के कट ऑफ में अगर आप आते हैं तो आपका अच्छा इंस्टीट्यूट मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं कि जो delhi के रहने वाले हैं, जिनके पास डी यू कोटा है या फिर जिनके पास IP Quota है, IP Quota, उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, मीन्स उनको कितने मार्क्स लाने होंगे डीयू कोटा कैंडिडेट्स और IP Quota कैंडिडेट्स। ये delhi डोमिसाइल के लिए है, delhi डोमिसाइल कैंडिडेट्स, ठीक, delhi डोमिसाइल कैंडिडेट्स, ठीक है। delhi वाले देखेंगे इस वीडियो को। इससे पहले जो मैंने बताया था वो ऑल इंडिया कोटा का बताया था। अब delhi वालों की इस बार थोड़ा सा पिछली बार की अपेक्षा, तो पिछली बार तो 635 640 गया था आईपी का, लेकिन ये है कि इस बार आपको कंपेयर टू लास्ट ईयर आपको स्कोर कम करना पड़ सकता है। जैसे कि जनरल कैंडिडेट्स को जो आपको करना पड़ सकता है, including L H M C, including L H M C, including L H M C, वो जनरल कैंडिडेट्स के लिए 625 टू 630, ठीक। इसी तरह से अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को काफ़ी बेनिफिट मिलता है delhi में और अच्छा खासा बेनिफिट मिलता है। मीन्स ये मान के चलिए कि अगर आप 600 से 605 प्लस हैं तो आपको सीटें मिल जाएंगी। इसी तरह से ओबीसी, अब ये मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट्स की, इसको ध्यान से देखिएगा। जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट्स के बीच में कट ऑफ का डिफरेंस delhi एक ऐसा स्टेट है जहां सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा। इसलिए कभी-कभी जनरल का कट ऑफ 640 जाता है, लेकिन ओबीसी वालों को 610 में भी सीटें मिल जाती हैं। तो ओबीसी और जनरल के बीच में काफ़ी कट ऑफ डिफरेंस होता है, ये मान के चलिए। तो इसलिए पहले से ये आपको ध्यान में रखना होगा। और यहाँ पे ये मान के चलिए कि कम से कम 30 मार्क्स का डिफरेंस आपको यहाँ पे मिल सकता है, मीन्स 600 प्लस, 600 प्लस ओबीसी। और इसके अलावा अगर हम बात करें 600 से भी नीचे जा सकता है, डिपेंड करता है कि किस तरह से मेरिट आती है, लेकिन एक आइडिया मैं दे दे रहा हूँ, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि 600 प्लस अगर पिछली बार के कट ऑफ में आप आ रहे हैं, neet 2021 में आ, 2020 के कट ऑफ के रेंज में आ रहे हैं, तब तो आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा ही। लेकिन ये एक सेफ स्कोर है, मीन्स इस पर भी आप ये उम्मीद लगा सकते हैं कि आने वाले टाइम में आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। जहाँ तक एससी की अगर हम बात करें, एससी कैंडिडेट्स की, तो एससी कैंडिडेट्स अगर 525 या 530 के करीब भी स्कोर करते हैं तो उनको सीटें मिल सकती हैं। इसी तरह से एसटी कैंडिडेट्स हैं, एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो 400 फाइव से फोर हंड्रेड टेन के करीब। एसटी कैंडिडेट्स को केवल 405 से 410 के बीच में सीटें मिल जाएंगी। मैं पहले बता रहा हूँ, delhi में एसटी कैंडिडेट्स का कट ऑफ काफ़ी कम जाता है, delhi कोटा, तो इसलिए यहाँ कंफ्यूज मत होना कि 405 पे सीटें मिल जाएंगी, मिल जाएंगी, 405 पे सीटें मिल जाएंगी। और लास्ट ईयर के कट ऑफ में आते हैं तो आपको, अगर आपके और अच्छे मार्क्स आते हैं तो बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं IP Quota की। IP Quota में आपका एनडीएमसी है, ठीक। आ, इसके अलावा इसमें डीयू कोटा में मैंने इंक्लूड किया हुआ है। एनडीएमसी में जो मिनिमम मतलब एनडीएमसी और बीएसए ये सारे इंस्टीट्यूट है, इसका जो मिनिमम कट से मिनिमम कट ऑफ जा सकता है IP Quota का, वो जनरल के लिए ये मान के चलिए कि 615 से 620 मार्क्स जा सकता है। ईडब्ल्यूएस के लिए इसी तरह से लगभग यहाँ पे, सॉरी, ये ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ है ये 610 से 615 है, 610 से 615, ये मैंने यहाँ ज़्यादा कम कर दिया, ये बेसिक, बेसिकली OBC का था, ठीक है। ईडब्ल्यूएस का यहाँ से 605 से 610। इसी तरह से अगर हम बात करें OBC, OBC का जो कट ऑफ हो सकता है वो लगभग 600 मार्क्स के करीब, या इससे 595 टू 600 भी हो सकता है। एससी कैंडिडेट्स का जो कट ऑफ हो सकता है वो लगभग 515 टू 520 के करीब हो सकता है। और एसटी कैंडिडेट्स का अगर आप बात करूँ तो 390 टू 395 में आपको मिल जाएंगे। IP Quota में बहुत ही आसानी से आपको सीटें मिल जाती हैं। तो delhi के कैंडिडेट्स हैं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर डीयू कोटा आपको मिलता है या IP Quota आपको मिलता है तो सीटें आसानी से मिल जाती हैं। लेकिन अगर आपको इसमें से ऑल इंडिया कोटा में जाना है तो इन दोनों, इन सब का कट ऑफ बहुत हाई चला जाता है। जैसे मैंने बताया 650, 660 के करीब आपको, 655, 60, 60 के करीब आपको यहाँ की सीटें मिलेंगी। लेकिन डीयू कोटा रखते हो, IP Quota रखते हो तो बड़े आसानी से आपको सीटें मिल जाएंगी। तो इन डिटेल मैंने ये वीडियो बना दिया है, बता दिया है। इसमें अगर आप आते हैं तो ठीक है, इसमें आते हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा किया, लास्ट ईयर से भी अच्छा किया है, तो बढ़िया है ना। लास्ट ईयर के कट ऑफ में अगर आप आते हैं, neet 2020 को भी हम बैकग्राउंड में रखते हैं, neet 2020 के कट ऑफ में अगर आप आते हैं, मतलब ये कि उस कट ऑफ में जो आपको कॉलेज मिलना था उससे अच्छा कॉलेज आपको मिल सकता है। तो neet 2020 के स्कोर रेंज में अगर आप आते हैं तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन ये है कि इतना ये क-, हो सकता है क्योंकि इस बार का जो, अ, रैंक है वो कम जाएगी जाएगी, I am sure. तो इतना कुछ हो सकता है दोस्तों। और आप में से जो कैंडिडेट्स delhi से बिलोंग करते हैं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पिछली बार डीयू कोटा का छः, छः सौ पैंतीस से छः सौ चालीस गया था लास्ट ईयर।
लेकिन इस बार उतना नहीं जाएगा, कुछ चेंजेस आएंगे उसमें, चाहे फाइव मार्क्स का ही चेंज आ जाए, फाइव टू टेन मार्क्स का चेंज आ जाए। तो अगर उस रेंज में है, कहने का मतलब मैंने जो ये रेंज आपको बताई है इसमें आप अपनी उम्मीद को पॉजिटिव रख सकते हैं। मीन्स आप वेट करिए Counseling का, वेट करिए मेरिट का, ठीक है। और अगर आपको सीटें मिल जाती हैं तो वेल एंड गुड है, सीटें मिल जाती हैं तो वेल एंड गुड है, ठीक है। और यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि OBC के कैंडिडेट्स का कट ऑफ जनरल से ये मान के चलिए कि ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स कम रहता है, ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स, ये समझ समझ लीजिए। तो ये OBC के कैंडिडेट्स जब मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं, उनका मार्क्स काफ़ी कम रहता है, तो मैं कहता हूँ भैया आपका हो जाएगा क्योंकि आपके चांसेस हैं। तो किस स्टेट में कैसा डेमोग्राफी है, किस स्टेट में किस तरह से कैंडिडेट्स हैं, वो भी मैटर करता है कि सीटें आपको मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। That's all.